आवेरी यली प्रियांखा गांधी वाद्रा मातनार्था दरे बने केरणा नाने गवंदु गोत्ति दे हेंड मकलो इवत्तो कृषिर कर्यागी क्यलसा माड़ता रे क्यलसा माड़ी बंदो तम मने यली अडगे अना माड़ी यल्लारो सुकवा गिरता रे अंतकंता विचार वन्हा सदा काल मड़ या राद रे और हेंड मकलो इंतकंता दो और इसी तरह से जो खेती में काम करता है या जो कहीं नौक्री करता है महनत की इमानदारी की अपने बच्चों के भविश्य के लिए ही करता है इवा तो हेंड मक्लो यार प्चे परिशान होते हैं तो दुख होता है गबराषत होती है बच्चों का स्वास्त खराब होता है तो परिशानियां होती है हम सब चाहते हैं कि हमारे बच्चे बढ़े हों उनका भविश्य मस्बूत बने और इस मेहनत में ये जो काम आप अपने बच्चों के भविश्य के लिए करते हैं इसमें देश भी आप आगे बढ़ाते हैं इस काम को करके ये देश के भविश्य का काम कर रहे हैं आप तो इसमें भी देश सेवा है ये छोटे काम नहीं है जवालाल नेरू जी कहते थे कि कोई भी काम अगर महनत और इमानदारी से किया जाए चाहे किसी के घर में आप बरतन मांज रहे हैं चाहे आप किसी का घरेलू काम कर रहे हैं चाहे आप किसानी हैं और खेती में काम कर रहे हैं चाहे आप डॉक्टर हैं शिक्षक हैं कोई भी काम हो अगर महनत और इमानदारी से आप कर रहे हैं तो वो देश सेवा में गिना जाता है आप मजबूत होंगे आपके बच्चे भविश में मजबूत होंगे तो देश की नई पीरी मजबूत होगी इसलिए जो सरकार आप चुनते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है किस तरह की सरकार है उसके किस तरह के नेता है आपके लिए क्या क्या करेगी और आपको मजबूत बनाने का काम कैसे करेगी आपको मजबूत बनाने का करेगी